Laundry and dry-cleaning के बिजनेस में ग्राहक से बात करते समय जो सबसे ज़्यादा हमारा वार्तालाप होता है वह हमारी दी हुई सर्विस के रिगार्डिंग होता है, यानी कि जो हम सर्विस दे रहे हैं उसकी प्राइस हम क्या रखें। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. मैं Sangam Shukla आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आइए विस्तार से समझते हैं। जब आप लॉन्ड्री के बिजनेस में अपनी प्राइस जो आप सर्विस ग्राहक को देंगे उसको जब डिसाइड करते हैं तो दो तरह के सवाल मन में उठते हैं कि मैं अपनी सर्विस की प्राइस, यानी जो कपड़े आप ड्राई क्लीन या वॉश करेंगे, लॉन्ड्री करेंगे, तो उसकी प्राइस आप फिक्स रखें या थोड़ा अप और डाउन रखें। इसमें दो तरह की समस्याएं आती हैं। कभी-कभी जब आप फिक्स रेट रखते हैं तब वहाँ पे आपने अपने मार्जिन को बहुत ही ज़्यादा नॉमिनल करके रखा है और आपके पास और ज़्यादा ऑप्शन नहीं होता है कि हम और डिस्काउंट ग्राहक को दे पाएँ। स्वभावतः ग्राहक हमेशा, जो हमारे भारत की टेंडेंसी है, हर ग्राहक लेन देन करते समय छूट की मांग करता है, यानी डिस्काउंट की मांग करता है, और उस स्थिति में आपके पास ऑप्शन नहीं बचता है कि आप ज़्यादा डिस्काउंट दे पाएँ। इसके अलावा विपरीत अगर आप अपने सर्विस की प्राइस को फ्लक्चुएट रखते हैं, यानी कि ज़्यादा या कम रखते हैं, फिक्स नहीं है, तो वहाँ पे आप नेगोशिएट करते हैं कि पचास रुपये नहीं आप चालीस रुपये ले लो, साठ रुपये नहीं आप सत्तर रुपये ले लो, तो यहाँ पे काफ़ी टाइम कंज्यूम होता है। तो सवाल ये उठता है कि हमें laundry and dry-cleaning की बिजनेस में अपने सर्विस की प्राइस कैसे डिसाइड करनी चाहिए। तो इसी topic पे इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ, जिससे आपको सहूलियत हो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने व्यवसाय को और अच्छा और मोनोपोली कैसे क्रिएट कर सकते हैं। मेरे हिसाब से या जो मेरा अनुभव है, laundry and dry-cleaning की बिजनेस में आपको अपनी प्राइस फिक्स रखनी चाहिए, जिससे आप व्यर्थ की नेगोशिएशन से बचेंगे। और हो सकता है जो ग्राहक आज पहली बार आपसे डिस्काउंट मांग रहा है, जब वो समझ जाएगा कि इस laundry and dry-cleaning की शॉप पे डिस्काउंट नहीं मिलता है, यानी फिक्स प्राइस है, तो अगली बार से वो आपसे ज़्यादा वार्तालाप नहीं करेगा, जो प्राइस है उसी पे वो स्टेबल हो जाएगा। इसके अलग अगर आप प्राइस फिक्स नहीं रखते हैं तो क्या होगा, हर बार जितने ग्राहक आपकी शॉप पे आएंगे उतनी बार आपको अलग-अलग डिस्काउंट से बात करनी पड़ेगी, यानी कि हर ग्राहक पे आपको दो से तीन मिनट खर्च करना पड़ेगा और वो ठीक नहीं है, क्योंकि जितना ज़्यादा समय आप कस्टमर से निगोशिएशन में देंगे उतना ही ज़्यादा आपको अपने काम पे फोकस नहीं कर पाएंगे। और कभी-कभी आपका माइंडसेट अगर थोड़ा सा डिस्टर्ब है या आप अच्छे मूड में नहीं हैं तो कस्टमर से आपकी बहस भी लंबी हो जाती है। तो मेरा सुझाव यह है कि आप प्राइस को फिक्स रखें।
तो इससे आपकी दुकान की गरिमा और लोगों की अपेक्षा ज़्यादा बेहतरीन साबित होगी। एक और सवाल ये उठता है कि आजकल जैसे मार्केट में बहुत सारे सामान, केमिकल, हर चीज़ की प्राइस बढ़ रही है। जब आप अपनी सर्विस जो ग्राहक को देते हैं, जब उसको आप बढ़ाएं, दाम बढ़ाएं, तो आप कैसे समझ पाएंगे कि जो आपने दाम बढ़ाया है वो सही है या नहीं। तो इसके लिए एक छोटा सा एक ट्रिक है जिसको आप आजमाएंगे तो आप नेचुरली आप समझ पाएंगे कि यह ट्रिक कामगार है। क्योंकि जब हमारे देश में कोई भी ग्राहक जब कभी भी किसी भी शॉप पे जाएगा, सारी बातें सेट होने के बाद से अंतिम सवाल ये रहता है, इस पे कुछ छूट करिए, यानी कुछ डिस्काउंट दीजिए। अगर आपने प्राइस फिक्स रखा है, अपना मार्जिन भी बढ़िया रखा है, बहुत ज़्यादा एक्सेस नहीं रखा है, तो आपके पास डिस्काउंट देने का ऑप्शन नहीं बचता है। तो ऐसी दशा में आपको क्या करना चाहिए और ये कैसे आप समझ पाएंगे कि जो आपने प्राइस रखा है वो सही है या नहीं। मेरे हिसाब से अगर मेजोरिटी ऑफ कस्टमर, अगर समझिए आपके पास 50 कस्टमर दिन भर में आते हैं और 50 कस्टमर से में से 40 कस्टमर ये कहते हैं कि नहीं जी छूट दे दो, नहीं जी छूट दे दो, नहीं जी प्राइस ज़्यादा है, तो आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। क्योंकि अगर 50 में से 40 कस्टमर ये कह रहे हैं कि आपके सर्विस की प्राइस ज़्यादा है, तो वहाँ पे आपको सोचना चाहिए और अपने माइंड का प्रयोग करते हुए अपनी प्राइस को थोड़ा सा डाउन करना चाहिए। अगर 50 में से 10-5 लोग ही कहते हैं कि नहीं आप जो सर्विस दे रहे हैं या आप जो LAUNDRY AND DRY-CLEANING BUSINESS में जो आपने प्राइस लिया है उसके बारे में वो ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, नहीं ठीक है, फिर आपको प्राइस स्टेबल रखना चाहिए, उसको कम नहीं करना चाहिए। अब सवाल ये उठता है कभी-कभी कुछ कस्टमर आपके यहाँ से वापस जाएंगे, तो मेरा सुझाव है कि जो कस्टमर आपकी शॉप पे केवल प्राइस देख के चले जा रहे हैं यानी वापस जा रहे हैं, तो उन कस्टमरों पे आपको ध्यान नहीं देना चाहिए। हो सकता है वह कस्टमर आपके शॉप के लिए नहीं बने हैं, क्योंकि इस इंडस्ट्री में सर्विस की ही ज़्यादा महत्व होती है। अगर कस्ट आपकी सर्विस बेहतर है, उम्दा है, अच्छी क्वालिटी का है, तो नेचुरली आपको प्राइस चार्ज करना चाहिए। अगर कस्टमर वो जा रहा है केवल प्राइस की वजह से, तो ऐसे कस्टमर को आप जाने दीजिए, उनके पीछे अपना समय बर्बाद मत कीजिए और आपके पास जो आपके रिमेन कस्टमर हैं उनको अच्छी क्वालिटी और अच्छी सर्विस देने का प्रयास कीजिए जो आपसे डिस्काउंट नहीं मांगते हैं। उम्मीद करता हूँ इस ट्रिक से आप अपने शॉप पे जो प्राइस सेट करते हैं आपको सहूलियत मिलेगी और आप अच्छी तरीके से इस विचारों को समझ पाएंगे।
किसी अन्य टॉपिक पे या इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल हो तो आप मुझसे सवाल कर सकते हैं, कमेंट में कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा अच्छी तरीके से जवाब देने की, लेकिन मेरा एक रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो हो सकता है कि आपके पास कोई सवाल ना बचे। कुछ लोग वीडियो पूरा देखते नहीं हैं और उसी में से थोड़ा सा देखा फिर सवाल पूछने लगते हैं, वो थोड़ा सा इरिटेटिंग हो जाता है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।